नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। जितने भी लोग आज हमारे साथ सुबह जुड़े हुए थे, जी हाँ, उस मॉक टेस्ट में जहां पे हमने करंट अफेयर का सिनेरियो शुरू किया है और वो 50 प्रश्न में आपने कितने उत्तर सही किए हैं ये आप लोग वहां पे कमेंट जाके कीजिए, अटेंड करें वो क्लास को। अगर नहीं किया है तो ऑफलाइन मोड पे पड़ा हुआ है वहां पे, जल्दी से जाएं, उस क्यूज को भी अटेंड जरूर कर लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे हम शुरू करने जा रहे हैं सेट नंबर 49, जो कि अप्रैल का 2020 का ये करंट अफेयर है। जी हाँ, सेकेंड पार्ट है इसका। और हम लोग यहाँ से क्वेश्चन देखेंगे कि और कितने 50 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में आने के लिए। इसका थर्ड पार्ट आपको कल सुबह 9 बजे मिलेगा और इसका फोर्थ पार्ट वो आपको कल दोपहर 12 बजे इसी समय में मिलेगा। तो जितने भी मेरे भाई बंधु हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो टाइम नोट कर लें और ये चारों वीडियो जरूर देख लीजिएगा। इस वीडियो के साथ साथ आपको पीडीएफ भी शेयर करूंगा आखिरी दिन यानी कि कल दोपहर के 12 बजे। उसके साथ साथ एक प्लस पॉइंट और है कि जो भी छात्र यहाँ पे मार्च का करंट अफेयर का पीडीएफ चाहते हैं वो कल उसके साथ भी ले लेंगे जरूर। लेकिन कहाँ से? YT Education का टेलीग्राम चैनल है, आप लोग जल्दी जाएं वहाँ पे हमें ज्वाइन करें ताकि चीज़ों आपको जो है हम लोग यहाँ पे देते हैं क्लास वीडियो, उसका पीडीएफ भी आपको हम लोग दे सकें। चलिए लगाते हैं सेट नंबर 49 को, जहां पे क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर से परीक्षाओं में पूछे जाने के लिए। लेकिन उससे पहले जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल के आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों सुबह मैंने ये वीडियो दिया था, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके जल्दी देखिए, टेस्ट दीजिए। शाम को 8 बजे ये वीडियो आपको जरूर मिलेगा, सेट नंबर 70 आज मिलेगा आपको शाम को, तो अटेंड करना ना भूलेंगे इसको, ठीक है। चलिए लेकर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे उन सभी प्रश्नों पे जो कि अभी आपसे पूछे जाएंगे। तो लगाते हैं टेस्ट को। चलिए पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व बौद्धिक संपदा संगठन world intellectual property organisation, note कर लीजिएगा, उसके मुताबिक वर्ष 2019 में अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट हेतु आवेदन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर था? चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो गया लेकिन आंसर कीजिएगा। जी हाँ, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ये फुल फॉर्म पूछ सकता है, WIPO का, विपो का फुल फॉर्म पूछ सकता है, पूछा गया एग्जाम में एक्चुअली। तो 2019 में अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट हेतु आवेदन करने में कौन सा देश प्रथम रहा? तो वो देश है दोस्तों चाइना, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि जो कोविड-19 है वो किस शहर से शुरू हुआ था चाइना के, याद रखिएगा। जी हाँ दोस्तों, वुहान शहर से ये शुरुआत हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। Centre of monitoring Indian economy, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, इसका भी फुल फॉर्म पूछता है एग्जाम में। Central of monitoring Indian economy के नवीनतम यानी कि नए रिपोर्ट के अनुसार 2020 मार्च में रोजगार दर कितने प्रतिशत के साथ निचले स्तर पर आ गई है?
ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है शायद उन सभी छात्रों के लिए जो कि अभी बेरोजगार हैं। तो भारत का जो रोजगार दर है मार्च 2020 में जो रिपोर्ट दिया गया है हमें, किसके द्वारा? Centre for the monitoring Indian economy को लेकर। जी हाँ, यहाँ पे प्रतिशत दर जो है रोजगार का वो 38.2 पर आ गया है। ठीक है, निचले स्तर पर है, अपने अभी तक के पूरे भारत के इतिहास में सबसे निचला स्तर है ये रोजगार देने में भारत को। क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं दोस्तों। जी हाँ, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है लेकिन पढ़ लीजिए, ऑप्शन में आपको चारों दिखाऊंगा। हाल ही में देश में आयोजित G20 देशों की वर्चुअल बैठक में प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादन देशों की खनिज तेल की गिरती कीमतों को नियंत्रित करने के लिए आपसी सहमति में अपने दैनिक तेल उत्पादन में कटौती करने का फैसला लिया है। वो कौन सा देश है? जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। हाल ही में जो देश आयोजित किया था G20 group of 20 countries, जी हाँ, जो कि एक बैठक हुई थी, एक वर्चुअल बैठक, जिसमें कि इन लोगों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ये निर्णय लिया कि पेट्रोलियम उत्पादक देशों में जो खनिज तेल की गिरती हुई कीमतों का नियंत्रित करने के लिए आपसी सहमति में दैनिक तेल उत्पादन की कटौती के लिए, जी हाँ, किसने फैसला लिया है? तो बिल्कुल ऑप्शन है 3, यहाँ पे चौथा ऑप्शन भी देख लीजिए, आंसर कीजिएगा सऊदी अरब, जिनका उत्तर सी आ रहा है, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं। चलिए, सऊदी अरब की करेंसी क्या होती है ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी बताइएगा। बिल्कुल, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4 कहता है कि हाल ही में एशियाई बैंक यानी कि जी हाँ ADB, माफ कीजिए, एशियाई विकास बैंक है ना, एशियाई डेवलपमेंट बैंक जो है उसके अध्यक्ष ने कोविड-19 महामारी के प्रति अनुक्रिया के लिए भारत को कितने बिलियन डॉलर का आर्थिक मदद देने का आश्वासन दिया था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सारे डेटा आपके पास होना चाहिए, क्योंकि जो भी छात्र यहाँ पे बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं ना, या फिर SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं या CHSL की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ से टॉपिक तो बनता है उनके एग्जाम में यार, है ना। और खासकर ये 2 महीना जो मार्च और अप्रैल का है, ये सबसे महत्वपूर्ण महीना है आप लोग के एग्जाम पूरे साल लेने के लिए। हर चीज़ नई हो रही है कोविड-19 को लेकर, तो नई चीज़ें तो एग्जाम में पूछी जाती हैं। आंसर करिएगा दोस्तों यहाँ पे जल्दी से। जी हाँ, ये आर्थिक मदद दी है ADB ने भारत को 2.2 बिलियन डॉलर का आश्वासन दिया है, दिया नहीं अभी, ठीक है। आंसर डी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं। रियल एस्टेट के बारे में है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। रियल एस्टेट डेवलपर्स के उद्योग को निकाय नरेडको, जी हाँ नरेडको और उद्योग संघ SHM ने भारत सरकार के भारतीय उद्योग के लिए कितने बिलियन डॉलर का राहत पैकेज देने का आग्रह किया था? आंसर कीजिएगा जल्दी से।
बिल्कुल 2000 बिलियन डॉलर। आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, 200, माफ कीजिएगा 200 है, सॉरी 200 बिलियन डॉलर का ये आग्रह किया था भारत सरकार ने। क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो देखिए महीने जितने भी कंटिन्यूस चलते हैं उनमें कोई ना कोई डेज इंपॉर्टेंट होता है। और जैसे कि मान लीजिए आज आपका परीक्षा है और अप्रैल में परीक्षा, मई में परीक्षा हो रहा है, तो अप्रैल में जितने दिवस हैं वो ध्यान रखने होंगे आपको। एग्जाम में जाने से पहले एक झलक जरूर देख कर जाइएगा। ये आपको मैं हर एक टॉपिक पे क्वेश्चन के लिए चीज़ें बता देता हूँ ताकि उस समय आपको ध्यान रहे याद करने के लिए। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? बिल्कुल याद रखिएगा 11 अप्रैल को मनाया जाता है सर, ठीक है, D is the right answer. Question number 7 पे चलते हैं। हाल ही में प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायिका और किस पुरस्कार से सम्मानित शांति हीरानंद चावला को 87 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? हीरानंद चावला, जी हाँ दोस्तों नोट कर लीजिएगा, ये किस सम्मान से सम्मानित की हुई थी? शांति सम्मानित की थी शांति हीरानंद चावला को। जी हाँ, जी हाँ, भारतीय शास्त्रीय गायिका है ये। और आंसर कीजिएगा इनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जिनका उत्तर ए आ रहा है उत्तर बिल्कुल सही कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं। The cat नाम से मशहूर किस देश के पूर्व गोलकीपर या पीटर बोनेटी का 78 वर्ष में निधन हो गया है? तो इंग्लैंड के हैं ये, याद रखिएगा। आंसर आपका बी हो जाएगा यहाँ पे, the cat इनका नाम है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। और ये मशहूर गोलकीपर हैं, ठीक है। चलिए आंसर हमारे पे यहाँ पे बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानव उड़ायन, ठीक है, उड़ान दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? मानव उड़ान दिवस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय, तो अंतर्राष्ट्रीय मानव उड़ान दिवस मनाया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा 12 अप्रैल को। जितना भी डेज हो रहा है यहाँ पे आप लोग साइड में लिखते जाइएगा, एक कॉपी कलम लेके जरूर बैठिएगा, लिख दीजिएगा तो चीज़ें याद रहेंगी, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा तो और याद रहेगी, और इसके बाद जब पीडीएफ दिया जाएगा तो उसको पढ़ लीजिएगा तो हमेशा के लिए याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर 10 पे चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में मोटर स्पोर्ट्स के लिए दिग्गज ब्रिटिश चालक थे जिनका लंबी बीमारी के बाद 90 साल की उम्र में निधन हुआ है। कौन है वो? फेमस है, बिल्कुल सर फेमस तो हैं ही, तभी इनका नाम आया है यहाँ पे करंट अफेयर में। आंसर कीजिएगा Stirling Moss is the right answer, A is the correct answer. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने लॉकडाउन बढ़ाए जाने के बाद भारतीय रेलवे ने किस तारीख तक सभी यात्री ट्रेन रद्द करने की घोषणा की है?
तो देखिए ये क्वेश्चन आपका मिड अप्रैल का है, है ना। तो ये जब बढ़ाया गया था उस समय जो रद्द की गई ट्रेनें थी उनको 3 मई तक रद्द किया गया था। तो यहाँ पे आंसर आप ए 3 मई करिएगा। लेकिन अब लॉकडाउन बढ़ा के जी हाँ कर दिया गया है 17 मई तक। तो 17 मई तक फिलहाल रेलवे का सभी ट्रेन यहाँ पे रद्द होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए और कौन सा राज्य है जो कि अपना लॉकडाउन 30 मई तक कर चुका है? कौन सा है ऐसा राज्य जो कि अपना लॉकडाउन 30 मई तक का कर चुका है? तो तेलंगाना, नोट कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा तेलंगाना। ओके, नोट कर लेंगे दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं। विश्व बैंक के दक्षिण एशिया आर्थिक फोकस आर्थिक अद्यतन के अनुसार कोविड-19 महामारी के कारण वित्त वर्ष 2021 में किस देश की आर्थिक विकास दर 1991 के उदारीकरण के बाद सबसे खराब होने की संभावना है? 1991 में उदारीकरण हुआ था, जी हाँ, और भारत में हुआ था। याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे विश्व में वो कौन सा बैंक है, विश्व बैंक है, जिसके अनुसार दक्षिण एशिया का आर्थिक फोकस, जी हाँ, आर्थिक फोकस जो है ये आर्थिक अद्यतन के अनुसार, जिनके अनुसार कोविड-19 की महामारी के कारण वर्ष 2021 में किस देश का आर्थिक विकास 1991 के उदारीकरण के बाद भी खराब होगा, उससे भी ज्यादा खराब स्थिति में आ जाएगा भारत का। जी हाँ, D is the right answer, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 13 पे चलते हैं दोस्तों। हाल ही में आर्थिक क्षेत्र में कोविड-19 के प्रभावों को देखते हुए भारत सरकार आने वाले दिनों में किसी भी अनिश्चितता के स्थिति से निपटने हेतु भारत और किस देश के बीच एक मुद्रा विनिमय समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है? और ये प्रयास चल रहा है, अमेरिका के साथ हो रहा है दोस्तों, याद रखिएगा। आंसर ए हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, अगर उत्तर आप लोग ए कर रहे हैं तो जी हाँ, ये समझौता जो है वो होने जा रहा है भारत और अमेरिका के बीच में कि जितने भी आपातकाल ऐसे संकट, ऐसे अनिश्चितता से कुछ भी महामारी आ जाए देश में, तो उसके लिए हम लोग इससे निपट सके, इसके लिए ये साझेदारी अमेरिका और भारत के बीच में होने जा रही है। क्वेश्चन नंबर 14 पे देखते हैं। दुनिया में दोस्तों, दुनिया में देखिए हाइड्रोक्वेसिंक्यून, ठीक है, हाइड्रोक्लोरोक्वीन ये नाम एक्चुअली पूरा यहाँ पे मिट चुका है, देखिएगा नाम, ठीक है, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन ये जो नाम है इसके उत्पादन और निर्यात में कौन सा देश सबसे शीर्ष पर है अभी? और ये दवा जो है आपको कोविड-19 में बहुत इफेक्टिव हो रही है और सबसे ज़्यादा ये निर्यात करने वाला देश है अपना देश Bharat. C is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम 15। क्वेश्चन नंबर 15 है कि आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में कोविड-19 के कारण उत्पन्न हुई आर्थिक चुनौतियों को देखते हुए देश की सभी बैंक को गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी द्वारा अपने ग्राहकों को दिए गए ऋण के भुगतान हेतु कितने महीने का अतिरिक्त छूट देने का निर्देश दिया गया है? ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जब आप समझेंगे ना तो आपको लगेगा कि ये सारा चीज़ बिल्कुल ही निरस्त है, कोई काम की चीज़ें नहीं है, बस राहत है।
और कुछ नहीं है, ठीक है। तो छूट मिली है महीनों की यहाँ पे, तो वो दिया गया है 3 महीनों का छूट, ठीक है। B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। विश्व बैंक हाल ही में दक्षिण एशिया की अर्थव्यवस्था, दक्षिण एशिया की बात हो रही है, दक्षिण एशिया में भारत भी है, श्रीलंका भी है, पाकिस्तान भी है, ठीक है, बांग्लादेश भी है और कुछ और कंट्रीज हैं जो कि छोटी छोटी कंट्रीज हैं, भारत के पड़ोसी मुल्क हैं, ठीक है, जिनकी अर्थव्यवस्था पर केंद्रित रिपोर्टर में कहा गया है कि 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर घटकर कितने से कितने प्रतिशत तक आ जाएगी। तो 1.5 से 2.8 के बीच में ये रह सकती है, इनका वृद्धि दर जो घटकर आ गया है नीचे। ओके, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 पे चलते हैं। गृह मंत्रालय के अनुसार भारत में फंसे विदेशी नागरिकों का वीजा किस तारीख तक बढ़ाया गया है? याद रखिएगा आंसर हो जाएगा it's a B, 30 अप्रैल तक ही बढ़ाया गया था, ठीक है, आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी ने 14 अप्रैल को समाप्त होने वाला 21 दिन का ये लॉकडाउन कितनी तारीख तक बढ़ा दिया है? तो ये मैंने आपको बोला कि ये जो क्वेश्चन सेट है ये मिड अप्रैल का है, तो यहाँ पे आप आंसर करेंगे 3 मई, लेकिन अब इसको बढ़ा के कर दिया गया है 17 मई, इसलिए आंसर यहाँ पे 17 मई हो सकता है। तो अगर डेट वाइज पूछेगा तो आप बता सकते हैं, है ना। वैसे तो ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन जानकारी रखिएगा। भारतीय सेना ने सियाचिन दिवस मनाया, निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? भारतीय सेना ने सियाचिन दिवस मनाया है, बिल्कुल याद रखिएगा ये मनाया जाता है दोस्तों 13 अप्रैल को, ठीक है, याद रखिएगा 13 अप्रैल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20, किस देश ने भारत को 15.5 करोड़ डॉलर की मिसाइल टॉर्पीडो की बिक्री को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों वो देश है अमेरिका। ये डील हुई है और भारत और अमेरिका के बीच में ये डील जब डोनाल्ड ट्रंप आए थे भारत उसी समय हुई थी, लेकिन कोविड-19 के चलते इसको डिले किया गया था। अब यहाँ पे इसको मंजूरी दे दी गई है, टॉर्पीडो की बिक्री कर सकेगा अमेरिका भारत को। क्वेश्चन नंबर 21, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती निम्नलिखित में से किस दिन मनाई जाती है? अभी हाल ही में मनाया गया था, याद करिए, बिल्कुल याद है आपको 14 अप्रैल, तो आप उत्तर सही कर रहे हैं, यहाँ पे आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। चलिए, वीडियो पसंद आ रहा होगा, क्वेश्चन अच्छे लग रहे होंगे, अगर ऐसा लगता है आपको कि ऐसे क्वेश्चन आपको डेली चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 पे चलते हैं। हाल ही में भारत और किस देश के विज्ञान और प्रौद्योगिकी फोरम में कोविड-19 से निपटने हेतु आभासी नेटवर्क पर कार्य करने का प्रस्ताव दिया गया है? आभासी नेटवर्क पर, जी हाँ, बिल्कुल याद रखिएगा, अमेरिका ने दिया है ये। आंसर हमारा ये हो जाएगा। भारत और किस देश? तो अमेरिका के विज्ञान और प्रौद्योगिकी फोरम ने कोविड-19 से निपटने के लिए एक आभासी नेटवर्क यानी कि जो वर्चुअल नेटवर्क होगा उस पर कार्य करने का ये प्रस्ताव मंजूर किया है। क्वेश्चन नंबर 23 पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने दुनिया के 25 सर्वाधिक गरीब देशों के 6 महीने के ऋण भुगतान को रद्द करने के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर के प्रस्ताव को मंजूरी दी है ताकि उन्हें कोरोना वायरस महामारी से निपटने में मदद मिल सके? तो ये ऋण जो है, ये भुगतान जो है वो देश करीब 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का जो है यहाँ पे उनको रिलैक्सेशन मिल सकता है ताकि वो अपने देश में महामारी से लड़ सकें। आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लेंगे, बिल्कुल सही। Question number 24, Atal innovation mission, NITI Aayog और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने 23 April 2020 को संयुक्त रूप से किस सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया है? बिल्कुल याद रखिएगा, it's a C Collab CAD, it's a Collab CAD. Note कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF ने हाल ही में एक वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की GDP वृद्धि, जी हाँ, अब देखिए IMF ने भी एक रिपोर्ट जारी किया है, वो कितने परसेंट रहने का अनुमान है ये बताया है। जी हाँ, ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, ठीक है। आंसर कीजिएगा 1.9% इन्होंने बोला है, IMF ने ये बताया है। Okay, D is the right answer, D is the right answer. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन है 26। दोस्तों ICMR ने एक जनरल में कहा है कि उसने किसी देश में चमगादड़ों की दो प्रजातियां हैं, एक टेरोपस और एक रुसेटस, में कोरोना वायरसों का पता लगाया है। वो कौन सा देश है दोस्तों? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा it's a C Bharat, क्योंकि ICMR जो है भारत में ही है। तो यहाँ के जनरल ने कहा है कि चमगादड़ की दो प्रजातियां हैं, एक टेरोपस और एक रुसेटस, जो कि इन्हीं किसी कारणों से ये बीमारी निकली है जानवरों से। क्वेश्चन नंबर 27, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने कोविड-19 जी हाँ को लेकर लॉकडाउन कितने मई तक बढ़ा दिया था? मैंने फिर बोला आपको कि ये जो डेट है 11 मई तक का था फ्रांस में, ठीक है, लेकिन इसको एक्सटेंड और किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा, आंसर ए है यहाँ पे फिलहाल। क्वेश्चन नंबर 28, अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने किस संस्था को दी जाने वाली सालाना 50 करोड़ डॉलर तक की अमेरिकी धनराशि को रोकने की घोषणा की है? जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने किस संस्था को दी जाने वाली सालाना 50 करोड़ डॉलर तक की अमेरिकी धनराशि को रोक दी है?
तो वो विश्व स्वास्थ्य संगठन को ही रोक दी है। जी हाँ, ये बहुत बड़ा फैसला है। WHO को अब अमेरिका पैसा नहीं देगा क्योंकि ये मतभेद कर रहा है चाइना और अमेरिका और विश्व के सारे देशों के साथ। जी हाँ, चूँकि ये देश में जो महामारी फैली है पूरे विश्व में, इसका वजह चाइना को बता रहा है अमेरिका, और यहाँ से जो पूरा ब्लेम है वो WHO को दे रहा है कि इनको सारी चीज़ें पता होती हुए भी ये हमें खबर नहीं किए चाइना, तो ये इनकी गलती है। इसलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 29, विश्व चागस रोग दिवस, वर्ल्ड चागस डिजीज डे कब मनाया जाता है? तो अप्रैल का ये करंट अफेयर है, तो याद रखिएगा 14 अप्रैल को ही मनाया जाता है। आंसर हमारा बी हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के किस पूर्व गवर्नर को IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की प्रमुख से बाहर सलाहकार नियुक्त किया गया है? बाहरी सलाहकार नियुक्त किया गया है। इनका नाम है रघुराम राजन, जो कि भारतीय रिजर्व बैंक के क्या हैं तो पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पे भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रह चुके को IMF की, यह इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की प्रमुख के रूप में, बाहरी सलाहकार के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। तो ये चीज़ें आपको विश्व को समझ में आ रही है कि ये कितने इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए, लेकिन ये चीज़ें हमारे देशवासियों को, हमारे देश की सरकार को समझ में नहीं आ रही है कि ये कितने इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ पे फोकस कीजिएगा, इनके ऊपर भी जरूर कुछ ना कुछ क्वेश्चन रहेगा एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 31, प्रतिवर्ष हिमाचल दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो हिमाचल दिवस मनाया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा बिल्कुल 15 अप्रैल को, नोट कर लीजिएगा, C is the right answer. Question number 32, हाल ही में किस राज्य ने ICMR से कोरोना वायरस के पूल परीक्षण शुरू करने की मंजूरी मिली है? तो कौन सा राज्य है भाई, यहाँ पे जल्दी से आंसर कीजिएगा। बिल्कुल Uttar Pradesh is the right answer, note कर लीजिएगा, आंसर हमारा ए हो जाएगा। और आपको बता दें कि दिल्ली और उत्तर प्रदेश दो ऐसे राज्य हैं जिनके मुख्यमंत्रियों को आप लोग हमेशा एक्टिव देखे होंगे इस पूरे लॉकडाउन में। क्या करना है, कैसी व्यवस्था कहाँ रखनी है ताकि हमारा पूरा जो राज्य है वो बर्बाद ना हो जाए, क्योंकि ये जो राज्य हैं बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और दिल्ली, ये लाइन से जो एक लाइन से पूरा राज्य है जो, ठीक है, इस राज्य में इतना आवाजाही है और इतना यहाँ कनेक्टिंग है कि लोग बिल्कुल एक दूसरे को अफेक्ट कर सकते हैं। और जनसंख्या घनत्व वाला ये सारा राज्य है यहाँ पे सबसे ज़्यादा पूरे भारत भर में, तो सबसे ज़्यादा लोग यहाँ बीमार पड़ सकते थे। लेकिन ये चीज़ जो फॉलो नहीं किया गया महाराष्ट्र में, गुजरात में, तो देखिए केसेस वहाँ पे कैसे बढ़ गए। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत ही सख्ती की तो चीज़ों को रोक पाए हैं बढ़ने से। क्वेश्चन नंबर 33 पे चलते हैं। राष्ट्रीय पालतू दिवस नेशनल पेट डे मनाया जाता है 11 अप्रैल को, याद रखिएगा। आंसर हमारा डी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन 34, दोस्तों अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस के कारण चुनौतियों से जूझ रही अमेरिकी अर्थव्यवस्था को संभालने हेतु गठित एक कॉरपोरेट जगत की अग्रणी लोगों के लिए एक समूह में भारतीय मूल के कितने कार्यकारी को शामिल किया है? तो ये एक अच्छी बात है, यहाँ पे भारतीय लोगों को भी शामिल किया गया है उनके कार्यकारियों में। तो कुल 6 लोग हैं जो कि उनके इस कॉरपोरेट में शामिल हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 35, दोस्तों किस देश के महिला क्रिकेट टीम ने पूर्व विश्व में कोरोना वायरस और लॉकडाउन के संकट में बीच 2021 में होने वाले विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर लिया है? तो किस देश की महिला क्रिकेट ने, तो बिल्कुल ये क्वालिफाइंग अभी राउंड चल रहा था इन लोग का जनवरी से पहले ही, तो ये जो है अब कौन क्वालिफाई कर लिया है यहाँ पे विश्व कप में जाने के लिए 2021 में? तो भारत ने। आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 36, फिल्म खूबसूरत मिसिसिपी मसाला, ठीक है, और अमेरिकी टीवी सीरीज the office एवं प्रिजन ब्रेक के किस अभिनेता का 64 साल के बाद निधन हो गया है? याद रखिएगा आंसर होगा रंजीत चौधरी का। नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा दोस्तों। ओके, क्वेश्चन नंबर 37, किस देश के नागर विमान मंत्रालय ने कोविड-19 के कारण हुए राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन में मद्देनजर सबसे दुरुस्त स्थानों पर हुई जो आवश्यकताएं हैं वस्तुओं आपूर्ति सूचित करने हेतु ऑपरेशन लाइफ टाइम या लाइफलाइन उड़ान को लॉन्च किया गया है? कौन सा देश? लाइफलाइन को यहाँ पे भारत ने शुरुआत किया है। ठीक है, आंसर याद कीजिएगा, D is the right answer. Question number 38, हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है? हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया था? तो उत्तरी कोरिया। जी हाँ, आंसर हमारा ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39, हाल ही में किस संस्था ने कोविड-19 संक्रमित रोगियों से नमूने प्राप्त करने के लिए, जी हाँ, कोवाक्स का विकास किया था? कोवाक्स का, जी हाँ, आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, बिल्कुल it's a DRDO। जी हाँ, DRDO Bharat की एक संस्था है जिसने ये कोविड-19 के संक्रमित रोगियों से नमूने प्राप्त करने के लिए कोवाक्स का यहाँ पे विकास किया है। क्वेश्चन नंबर 40, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी, जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा देश करेगा इस बार मुक्केबाजी के लिए? तो वो करेगा दोस्तों भारत। नोट कर लीजिएगा, it's a D Bharat. जी हाँ, अगला क्वेश्चन है दोस्तों 41, credit rating agency CARE ratings ने अजय महाजन को आगामी कितने वर्षों के लिए कंपनी का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है? क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर कीजिएगा दोस्तों।
बिल्कुल, credit rating agency CARE Ratings के अजय महाजन को आगामी कितने वर्षों के लिए कंपनी का नया प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है? तो कुल 5 सालों के लिए। आंसर हमारा बी हो जाएगा, नोट कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 पे चलते हैं। हाल ही में किस शहर में स्थित inter university centre for astronomy and the astrophysics के एक वैज्ञानिक युगल ने, जी हाँ, प्राइमोर्डियल ब्लैक होल का अध्ययन किया, जो कि ब्रह्मांड के गतिज ऊर्जा स्तरों में एक छोटे से टकराव से परिणाम स्वरूप पैदा हुए थे? वो कौन सा शहर था? जी हाँ, किस शहर में स्थित है ये inter university centre for the astronomy and the astrophysics, जहाँ के एक वैज्ञानिक युगल ने एक प्राइमोर्डियल ब्लैक होल का अध्ययन किया है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे Pune is the right answer, A Pune is the right answer, note कर लीजिएगा। जी हाँ, नोट कर लेंगे, Pune is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देखेंगे। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं, इन्होंने नकदी प्रवाह बनाए रखने के लिए हाल ही में रिवर्स रेपो रेट में कितनी फीसदी की कटौती की घोषणा की है? बिल्कुल याद रखिएगा 0.25% की ये घोषणा हुई है। आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 44। दोस्तों कोरोना वायरस के साय से हाल ही में किस देश में हुए संसदीय चुनाव में राष्ट्रपति मून जे इन ने जीत हासिल कर ली है? जी हाँ, ये संसदीय चुनाव हो चुका था, जी हाँ, दक्षिण कोरिया में। याद रखिएगा आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 45, हाल ही में किस राज्य के वैज्ञानिक ने कोविड-19 वायरस का जीनोम सीक्वेंस खोज निकालने का दावा कर दिया है? तो ये राज्य कौन सा है भाई? ये राज्य है Gujarat is the right answer, A is the right answer, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 46, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि IMF, जी हाँ, ने हाल ही में कहा है कि वह कोरोना वायरस से निपटने के लिए देशव्यापी लॉकडाउन लगाने के किस देश के समय रहते हुए गए फैसले का समर्थन करता है? तो बिल्कुल यहाँ पे भारत का समर्थन करता है, क्योंकि भारत ही इन सभी चीज़ों से उभर कर आया है कि लॉकडाउन लगाकर और कड़े नियमों का पालन करके ही यहाँ पे अभी तक मृत्यु दर जो है वो रोकी जा चुकी है, ठीक है। और दूसरा तो बहुत सारे ऐसे लोग कहते हैं यहाँ पे जो कि विशेषज्ञ हैं, वो कहना है उनका कि भारत एक युवा पीढ़ी का देश है, जो कि यहाँ पे ये जो इफेक्ट है वायरस का वो ज़्यादा हो नहीं पा रहा है, जिसके चलते भी यहाँ पे ज़्यादा मौतें नहीं हुई हैं। तो ये एक कारण हो सकता है। 47 चलते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के किस खिलाड़ी के ने दुबई स्थित क्रिकेट एकेडमी क्रिक किंगडम का ब्रांड दूत नियुक्त किया गया है?
बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, दुबई का एक क्रिकेट स्टेडियम है यहाँ पे और इसका ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया इनको। बिल्कुल रोहित शर्मा, जी हाँ, भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं रोहित शर्मा, इनको नियुक्त किया गया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 48, किस संस्था के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के कारण इस साल एशिया की आर्थिक वृद्धि दर ही शून्य रह सकती है? तो कौन सा यह संस्था बोला है? बिल्कुल दोस्तों, IMF, जी हाँ, IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के जरिए ये सूचना, ये रिपोर्ट आई है। क्वेश्चन नंबर 49, कृषि मंत्रालय ने अच्छे मानसून की उम्मीदों पर बल पर फसल 2020-21 के देश में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन 63.5 लाख टन बढ़ाकर कितने करोड़ टन करने का लक्ष्य रखा है? बिल्कुल 29.83 करोड़ टन और एक्सटेंड हो सक जाएगा, बढ़ जाएगा यहाँ पे। क्योंकि देखिए लोग यहाँ पे खपत तो हो नहीं रही है लोगों से, क्योंकि चीज़ें आयात भी नहीं हो रही है, ना ही निर्यात हो रही है, तो चीज़ें स्टॉक में है, तो शायद स्टॉक बढ़ सकता है यहाँ पे। लेकिन जो लोग इसके लिए मर रहे हैं, भूखे हैं, उन तक ये खाना पहुँचाया जाए, ये सरकार का प्रथम प्राथमिकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 50, विश्व हीमोफीलिया दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? बिल्कुल दोस्तों नोट कर लीजिएगा, 17 April is the right answer. तो दोस्तों जितने भी लोग यहाँ पे जुड़े हैं उन सभी को मैं बताना चाहूँगा कि 50 क्वेश्चन ये कंप्लीटली हो चुके हैं, यानी कि आज दिन भर के 100 करंट अफेयर आप लोग देख चुके हैं। अगर ऐसे ही कल का वीडियो भी आप लोगों को चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा 100 प्रश्नों के लिए, क्योंकि कल सुबह 9 बजे भी आपको करंट अफेयर ही मिलेगा और दोपहर 12 बजे भी करंट अफेयर मिलेगा। और आपको बता दें कि इसका PDF भी कल आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ मार्च का भी PDF आपको दे दिया जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा एक लाइक और शेयर करके जरूर जाइएगा हम लोग को यहाँ पे, ताकि आपके एक लाइक और शेयर से मोटिवेशन मिल सके हमें। ओके, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।